हरे कृष्णा। तो हाल ही <clears throat> इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे कुछ वीडियोस आया कि जहाँ वृंदावन का संत जो है, बहुत सारे लोग कहते कि कृष्णा का दो प्रकार के रूप हैं। एक वसुदेव नंदन है, ये वसुदेव कृष्णा है, और दूसरा जो है यशोदा कृष्णा या नंद नंदन कृष्णा या वृंदावन कृष्णा है। तो प्रश्न आया क्या सच है, क्या दो प्रकार के रूप हैं कृष्ण के? तो ये जो है सिद्धांत है, ये गौड़ीय वैष्णव का सिद्धांत है, जो लोग श्री चैतन्य महाप्रभु का फॉलो करते, खास करके जो वृंदावन में रहते और जो वृंदावन है पूजनीय धाम या सबसे आराध्य, सबसे श्रेष्ठ उत्तम धाम मांगते हैं, तो उनके लिए ये फिलॉसफी, क्योंकि शास्त्र में एक श्लोक आते कि वृंदावन वृंदावन त्यजेत न पादम एक गच्छन्ति, कि भगवान श्री कृष्ण कभी भी वृंदावन के बाहर एक पद भी नहीं लेते हैं। मतलब कृष्णा जो है हमेशा वृंदावन में ही रहते हैं। और पहले पहले ऑडियोज हमने ऑलरेडी सुना कि विष्णु और कृष्णा का अंतर या फ़र्क क्या है, विष्णु से कृष्ण आते या कृष्णा से विष्णु आते, ये हमारा ऑलरेडी पहले का चर्चा है। तो अभी हम देखेंगे कि ये वृंदावन वाले कृष्णा जो है और ये द्वारका मथुरा वाले कृष्ण है, इसमें कुछ फ़र्क है क्या? कि सच है का कृष्णा वृंदावन छोड़ के मथुरा पे गए, मतलब कृष्णा वृंदावन में नहीं है अभी। तो शास्त्र ऐसा कहते हैं कि कृष्ण जो है हम, उनका धाम जो है हमेशा रहते हैं। ब्रह्म संहिता में ब्रह्मदेव कहते हैं गोलोक एव निवसति अखिलात्म भूत। भगवान जो है हमेशा गोलोक में निवास करते हैं और साथ साथ में सभी अखिला आत्मा, सभी लोगों का हृदय में भी रहते हैं परमात्मा के रूप में। मतलब ऐसा नहीं कि भगवान हर जगह है तो इसलिए उनका खुद का धाम में खाली है या घर छोड़ के आया, भगवान हमेशा उनका धाम में स्थित है। सो गौड़ीय वैष्णव का सिद्धांत जो है वो कहते हैं कि जो भगवान श्री कृष्ण वृंदावन में रहते हैं, जो वृंदावन में है, उनका रूप जो है माधुर्य, माधुर्य रस, रस में। और जो कृष्ण जो मथुरा में गए, क्योंकि वो कंसा के साथ झगड़ा किया, वो थोड़ा ऐश्वर्य में आए, जहाँ उसका वीर्यता देखते हैं। और वही कृष्ण बाद में द्वारका में गए राजा के रूप लेके, तो थोड़ा ऐश्वर्य। तो ये दो भाव जो है, एक माधुर्य स्वीटनेस और ऐश्वर्य ऑपुलेंस, ये दो उसका फर्क है। सो, जैसे कृष्ण ने जन्म लिया, पहले कृष्ण जन्म लिया कि देवकी और वसुदेव से ही, इसलिए उनका नाम आया कि वसुदेव नंदन या, या देवकी नंदन, वो वसुदेव कृष्ण कहते हैं। लेकिन आचार्य लोग जैसे श्रीला जीव गोस्वामी, उन्होंने कहते हैं एक्चुअली जिस टाइम कृष्णा अपीयर हुआ, जिस टाइम कृष्णा का प्रकट हुए मथुरा में, उसी टाइम साथ साथ में देवकी भी, देवकी का सॉरी उस टाइम साथ साथ में यशोदा वृंदावन में भी भी एक सन को पैदा हुए। तो वो कृष्णा जो है वो स्वयं भगवान रूप कृष्णा वृन्दावन कृष्ण है। तो दोनों का एक टाइम पैदा हुए और जैसे वसुदेव मथुरा कृष्णा ये सॉरी वासुदेव कृष्णा जो है उठाया मथुरा से और वापस गोलोक में आया है, वो बेबी को एक्सचेंज करना ना, उसी टाइम में एक्चुअली वो दोनों कृष्णा को एकत्र मर्ज हो गया, एकत्र पे एक आ गया। सो, फिर बाद में हमने स्टोरी सुना कि वसुदेव जो है कृष्णा को लेके गए गोलोक में और बेबीज को एक्सचेंज किया और एक आ, लड़की एक छोटी बच्ची को लेके आए वापस वही योग माया है ना? तो एक्चुअली उसी टाइम में जब भी जाते वहाँ पे यशोदा ने एक साथ में दो बच्चे पैदा हुए कि एक लड़का जो है कृष्णा और दूसरी लड़की है। ये दोनों कृष्णा का रूप जो है एकत्र हो गया और वसुदेव जो है उन्होंने वो लड़की के या छोटे बच्ची के रूप में छोटे बच्ची का आ, को लेके आए वापस मथुरा में जहाँ वो पूरा लीला हुए। तो इसका वर्णन आते हैं जीवा गोस्वामी ने कहा। सो जैसे कृष्णा अभी दस साल होंगे दस साल होने के बाद अक्रूर जी आया वृंदावन में। और जैसे अक्रूर जी आया बोला था कृष्णा चलो अभी चलो मथुरा में। तो उसी टाइम में आ, वापस स्प्लिट हो गए। और जो वसुदेव कृष्ण है वो भाग में अक्रूर के साथ चले जाते और जो आ, और जो यशोदा नंदन कृष्णा जो है वो वृंदावन कृष्ण है वो वृंदावन में ही निवास करते हैं। तो इस तरह से आचार्य लोग एक्सप्लेन करते कि कृष्णा वृंदावन में हमेशा मधुर्यता हमेशा स्वीट है। वो कभी राजा का पोजीशन नहीं लेते वो कभी हीरो का पोजीशन नहीं लेते वो कभी ऐसा वीर फाइटिंग का पोजीशन इतना खास है स्वीट है। फ्रेंड्स के साथ गोपियों के साथ गोपास के साथ ग्वा गाय के साथ ऐसा घूमते रहते लीला करते रहते कृष्णा एंजॉय करते रहते। लेकिन वो जो वसुदेव कृष्णा जो है वो बाहर जाते झगड़ा करते साम्राज्य को सेटअप करते पॉलिटिक्स करना पड़ेगा ये करना पड़ेगा झगड़ा करना पड़ेगा महाभारत करना पड़ेगा तो वो कृष्णा है। तो वो गौड़ीय वैष्णव को थोड़ा मतलब मज़ा नहीं है क्योंकि थोड़ा है भगवान का शक्ति है भगवान का पावर है वो सब देखते हैं लेकिन स्वीट नहीं है वो सारी चीज़ें बहुत झंझट है। तो गौड़ीय वैष्णव का क्योंकि वृंदावन जो है हमारे आराध्य धाम है और गोपियों को जो है हमा, हमारा आराधनीय क्योंकि वो लोग सबसे श्रेष्ठ भक्त हैं। तो वो मूड को मेंटेन करने के लिए ये एक्सप्लेन किया कि दो प्रकार का कृष्णा है। तो जो हम बोलते हैं वृंदावन कृष्णा वो मधुर्यता स्वीटनेस और जो हम कहते आ, आ, वासुदेव कृष्ण है मतलब जो मथुरा और द्वारका में तो दोनों जो है वही आ, कृष्णा जो है वो ऐश्वर्य ज़्यादा है ऐश्वर्य भाव में ज़्यादा है कि कृष्णा तो इतना स्वीट नहीं है। स्वीटनेस तो है लेकिन राजा के जैसे हैं रूप के जैसे हैं तो ये भाव अलग है। हरे कृष्णा।